हे गाइस, दोस्तों आज सोशल मीडिया का ज़माना है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब वगैरह, और सभी लोग फ़ोटो कैप्चर करते हैं, सोशल मीडिया पोस्ट करते हैं, लाइक्स ज़्यादा है, व्यूज़ ज़्यादा है, सबकी तमन्ना होती है। लेकिन फ़ोटो पे ज़्यादा एंगेजमेंट है उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि कैमरा बहुत अच्छा होना चाहिए, इसके साथ साथ आपके एडिटिंग स्किल्स बहुत मायने रखते हैं। चलिए दिखाते हैं क्या इस ऐप का नाम है Icecream Photo Editor और ये कमाल का ऐप है जो कि 100% एब्सोल्युटली फ्री है, कोई एड्स नहीं, किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन या कोई फीचर आपको कम नहीं मिलेगा, पूरा फुल में फ्री है ये। सिस्टम रिक्वायरमेंट कुछ भी नहीं है, कोई भी आपका विंडो का वर्जन हो, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उसे फ्री में डाउनलोड कीजिए और ट्राई कीजिए और एक बेहतरीन थंबनेल बनाइए। कैसे बनाते हैं एक डेमो में आपको दिखाता हूँ कैसे इससे आप बेहतरीन प्रोफेशनल लुकिंग थंबनेल बना सकते हैं अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए।
दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में जाएंगे तो आइसक्रीम ऐप का फ़ोटो एडिटर सॉफ्टवेयर का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप एब्सोल्युटली फ्री में इसे डाउनलोड करके इस्तेमाल कर पाएंगे। Windows के कोई भी सिस्टम पे इंस्टॉल कर सकते हैं आप। यहाँ पे इंटरफेस कुछ ऐसा मिलेगा, यहाँ पे आप ब्राउज कर सकते हैं, अपने images को जो कंप्यूटर में है ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और साथ साथ यहाँ पे कुछ थंबनेल बनाना है आपको तो ये ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जो साइज चाहिए वो कर सकते हैं, एस्पेक्ट रेशियो लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं। आप चाहें तो ट्रांसपेरेंट या फिर अपनी मनपसंद का ब्लैक वाइट या फिर कोई भी कलर्ड आप बैकग्राउंड देखिए आप फोटो को एडिट करना शुरू कर सकते हैं। और आइए आपको शुरुआत करते हैं, आपको बताते हैं। सबसे पहले गैलरी में जाते हैं और गैलरी में से कोई एक पिक्चर को हम सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद उसे एडिटिंग करके आपको दिखाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ये एक वर्टिकल फ़ोटो है, इसे हम सेलेक्ट किया और यहाँ से आप और भी जो गैलरी फ़ोटो है उस पर आप जा सकते हैं। आप चाहें तो इस बटन का इस्तेमाल करके इसे आप रोटेट कर सकते हैं एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। और चलिए एडिटिंग की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको जूमिंग का ऑप्शन दिया, जूम इन जूम आउट दोनों है, तो हम इसे जूम इन करते हैं थोड़ा सा और एडिटिंग की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एरो है जिससे कि आप पिक्चर को, सेलेक्टेड पिक्चर को सेलेक्ट करके इधर उधर कर सकते हैं। साथ में अगर आप चाहें तो हैंड बटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हैंड टूल का जिसे कहते हैं, आप उसे स्क्रॉल कर सकते हैं अपनी मर्जी से, जैसा सहूलियत है वो टूल सेलेक्ट कर लीजिए। और ये है आपका सिलेक्शन एरिया टूल। यहाँ पे आप जैसे मान लीजिए ये सेलेक्ट करना है रेक्टेंगुलर फॉर्म में तो रेक्टेंगल कर लेंगे। अगर मान लीजिए आपको सर्कल में करना है तो ये कर लेंगे, और नहीं तो कोई एक पर्टिकुलर एरिया टाइप से आपको जैसे लासो टूल करता है ना उस टाइप से आप करना चाहते हैं तो ड्रॉ कर दिए सिंपली, वो एरिया के ऊपर ये चीज़ें लागू हो जाएंगी। अब करना क्या है वो देख लीजिए। मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे हमें बैकग्राउंड जो हम हटा रहे हैं स्क्वायर या फिर आपका जो भी हो, तो बैकग्राउंड से आप उसे ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं, ब्लैक या फिर कोई भी कलर। तो या के तौर पर मैं मान लीजिए स्क्वायर या रेक्टेंगल में करता हूँ, यहाँ पे कॉपी टूल दिया है, कट और रिमूव टूल दिया हुआ है। तो मैं इसे कट करता हूँ, तो मैंने क्योंकि बैकग्राउंड कलर यहाँ पे चूज़ किया था क्या ट्रांसपेरेंट, तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अगर अब मैं ब्लैक सूट चूज़ करता हूँ और सर्कल बनाता हूँ, यहाँ से मैं कोई चीज़ डिलीट या कट करूँगा एरिया को, तो वो बैकग्राउंड जो है वो ब्लैक हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये बैकग्राउंड जो है वो कलर्ड आए तो आप जो भी आप शेप बना रहे हैं उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिए और वो बैकग्राउंड आपका हो जाएगा। तो ये एक बेसिक सी चीज़ थी। इन्वर्स सिलेक्शन भी आप कर सकते हैं इसका इस्तेमाल करके और यहाँ से सब चीज़ को रीसेट कर सकते हैं जो आप नहीं चाहते हैं। तो मैंने पूरा रीसेट कर दिया अब तक जो हुआ था वो, और फिर से एक फ्रेश चीज़ के लिए नया फाइल हम सेलेक्ट करते हैं। तो आप चाहें तो इसे सेव कर सकते हैं, आप चाहे तो नहीं भी सेव कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्जी। तो मैं एक ये पर्टिकुलर फाइल को, फ़ोटो को सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे कुछ एडिटिंग टूल है, हैंड से आप ड्रॉ कर सकते हैं और अगर आप ड्रॉ करना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं, ड्राइंग भी कर सकते हैं। और इसमें क्या है कि आपका जो कलर चाहते हैं वो कलर ऑपोसिटी के साथ, साइज़ के साथ, वो आप करके आराम से एक फ़ोटो को बढ़िया लुक दे सकते हैं दोस्तों। ये देखिए मैंने इसे कर दिया। अब इसे मैं अंडू करता हूँ। अंडू रीडो का बटन यहाँ पे दिया गया है, तो अंडू हो गया ये। अब चलिए आपको यहाँ पे बहुत सारे शेप्स हैं, आप चाहेंगे तो एरो, स्क्वायर या फिर सर्कल, ट्रायंगल और जो भी है वो आप कर सकते हैं, हेक्सागोन, पॉलीगॉन वगैरह जो भी दिया हुआ है वो आप कर सकते हैं। इस तरीके से आप उसका ऑपेसिटी सेलेक्ट कर सकते हैं और इस तरीके से आप इंडिकेट कर सकते हैं जो जैसा भी ज़रूरत है आपको। तो ये बेसिक चीज़ें हैं। तो मैंने ये मान लीजिए यहाँ पे ये ट्रायंगल सेलेक्ट किया और उसे फिल करना तो फिल भी आप कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। यह है टेक्स्ट टूल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके फ़ोटो में टेक्स्ट ऐड करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लाइक लिखा वेलकम और यहाँ पे बहुत सारे फ्रंट्स हैं जो कि आप चूज़ कर सकते हैं। फ्रंट साइज़ के साथ जो आपको फ्रंट साइज़ अच्छा लगता है वो चूज़ कीजिए, जो आपको फ्रंट अच्छा, मान लीजिए ये वाला मैं चूज़ करता हूँ, ठीक है। साइज़ थोड़ा सा और मैं बड़ा कर देता हूँ तो ये सही है। आप कहीं भी टेक्स्ट को ले जा सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके, खींच के इधर उधर। ये कंफर्टेबिलिटी दिया गया है इसमें। इसके अलावा और भी चीज़ें कर सकते हैं, स्पेसिंग वगैरह ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कहाँ कहाँ जस्टिफिकेशन करना है, लेफ्ट राइट अलाइन करना है, वो सब चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं। अब टेक्स्ट का कलर आप चूज़ करना चाहते हैं, यहाँ से टेक्स्ट का कलर चूज़ कर सकते हैं। जैसे रेड करना है तो रेड कर दिया मैंने। आप चाहें तो आउटलाइन जो है वो अगर मैं ब्लैक करना चाहता हूँ तो ब्लैक भी मैं कर सकता हूँ। ये देखिए मैं ब्लैक कर रहा हूँ यहाँ पे। अब इसके अलावा जो यहाँ पे चीज़ें हैं वो आउटलाइन आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आउटलाइन सेलेक्ट कर लीजिए इससे, और ऑपेसिटी आप इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से दोस्तों। शेडो आप बनाना चाहते हैं तो शेडो भी दे सकते हैं। शेडो किस तरीके का होगा वो तीन फॉर्म में यहाँ पे दिया गया, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं, सॉफ्ट, स्टैंडर्ड और रेट्रो। तो शेडो की ऑपेसिटी कितनी रहेगी वो आप यहाँ सेलेक्ट करके शेडो का साइज साइज भी आप कर सकते हैं, और इस तरीके से नीचे रहेगा, ऊपर रहेगा, पीछे, तो वही चीज़ आप कर सकते हैं यहाँ से। ओके, अब यहाँ पे ब्लर और फ्लैटन इमेज है, तो मैं यहाँ पे ब्लर ओनली करना करता हूँ और मैं मान लीजिए फेस को ब्लर करना चाहता हूँ तो यहाँ पे बस ब्लर टूल का इस्तेमाल करके फेस को ब्लर कर सकता हूँ। ब्लर का साइज़ है, आप ब्रश साइज़ सेलेक्ट करके आप बढ़ा घटा सकते हैं। स्ट्रेंथ जो है मैं फुल रखा हूँ, उस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप पार्शियली दिखाना चाहते हैं तो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं। अब आइए अब इसे अंडू करते हैं और अगला चीज़ ये एक नया फ़ोटो है, यहाँ पे हम इसमें और कुछ मान लीजिए images ऐड करना है ऊपर में। आप जिस तरीके का images ऐड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके उस मेन फ़ोटो के कहीं भी किसी एरिया में आप ले जा सकते हैं, किसी सेक्शन में। बहुत से इमोजेस हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं फ़ोटो को थंबनेल बनाने के लिए, ये काफ़ी यूज़फुल आता है यूट्यूबर्स के लिए। तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। देखिए बहुत सारे स्टिकर्स यहाँ पे दिए गए हैं, इमोजीज दिए गए हैं जो कि आपके थंबनेल और फ़ोटो को काफ़ी अट्रैक्टिव बना देंगे। तो इसमें से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक और सेलेक्ट कर लेता हूँ वाओ, और यहाँ पे इसे मैं ड्रैग ड्रॉप करके प्लेस कर देता हूँ, राइट। तो ये एक अच्छा दिख रहा है इस तरीके से और मुझे अच्छा लग रहा है ये चीज़। अब यहाँ पे आप चाहें तो filters भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़िल्टर जो भी फ़िल्टर आपको अच्छा लगता है वो उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट करिए। आप चाहे तो इंटायर फ़ोटो पे कर सकते हैं, आप चाहे तो पार्ट पे कर सकते हैं। अब आइए अगला चीज़ दिखाते हैं आपको। ये मैंने एक फ़ोटो यहाँ पे ले लिया और यहाँ पे आपको इन्हांसमेंट दिया गया है, जो कि आप ऑटो इन्हांसमेंट ये ऑप्शन है। आप चाहे तो मैनुअली एक्सपोजर, कंट्रास्ट या फिर हाईलाइट को आप बढ़ा घटा सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, शेडो को भी आप कर सकते हैं। कलर के सैचुरेशन को आप बढ़ा घटा सकते हैं, टेम्परेचर और टिंट से भी आप खेल के फ़ोटो को बहुत अच्छा लुक और एक बढ़िया बना सकते हैं, अट्रैक्टिव काफ़ी इसे बनाने में मदद करता है। ये कितना परफेक्ट लग रहा है। तो ये एक सही चीज़ है और इसका इस्तेमाल आपको करना चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे फ्रेम्स दिए हैं, फ़ोटो फ्रेम्स, जो कि आप चाहें तो यहाँ पे वन क्लिक में अप्लाई कर सकते हैं। ये मुझे अच्छा लग रहा है काफ़ी, मैं इसे देखूंगा, आपको जो अच्छा लगता है वो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। क्योंकि ये बड़ा है इसलिए ऐसा दिख रहा है। आप चाहें तो उसे आप पूरा फुल व्यू आपको दिखाता हूँ मैं, देखिए देखिए ऐसा दिखेगा। तो इस तरीके से कुछ आप कर सकते हैं और आप लोकेशन दीजिए जहाँ सेव करना है। मैंने यहाँ डेस्कटॉप दिया और इसे सेव कर देता हूँ। तो इस तरीके से ये सेव हो गया और मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए, वाओ, it's great, अच्छा लग रहा है ना, कितना प्यारा लग रहा है। तो अब चलिए अगला चीज़ है। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन जो मिलता है वो कॉलेज मेकर मेकर का। कॉलेज मेकर आपकी बहुत सारे मल्टीपल फ़ोटो है, कहीं ट्रिप गए हुए हैं तो उसको एक बेहतरीन लुक देता है, जिससे कि आप एल्बम या फिर घर के ऊपर चिपका सकते हैं कॉलेज बना के, तो बहुत अच्छा लगता है ये भी। तो मैं चलिए इस फ़ोटो का एक ये टेम्पलेट इस्तेमाल करता हूँ, हार्ट वाला, दिल वाला, और इसके साइड में चार और छोटे-छोटे पिक्चर्स को आप लगा सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया इस टेम्पलेट में। तो यहाँ पे मैं सिलेक्शन करता हूँ अपने मर्जी मुताबिक कुछ फ़ोटोज़ का और आपको दिखाता हूँ कैसा वो दिखता है। तो ये एक बढ़िया टूल है, आप यहाँ पे भी आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके एडजस्ट कर सकते हैं फ़ोटोज़ को ताकि बहुत अच्छा लुक दिखे। तो ये एक सही चीज़ है और मुझे लगता है कि आप अगर ट्राई करेंगे इसे तो आप काफ़ी पसंद करेंगे। और इसका इस्तेमाल और भी चीज़ों में किया जाता है।
आप फ्रेमिंग को भी आप कलर कर सकते हैं, डार्क कर सकते हैं, साइज़ को बढ़ा सकते हैं। मैं वाइट थोड़ा ज़्यादा पसंद करता हूँ तो इसे वाइट रखता हूँ और दैट इज़ लुकिंग ऑसम। और मैं इसे सेव करता हूँ, आपको ये मैं दिखाता भी हूँ कि कैसा ये दिखता है, तो सेव करके मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊँ इसे। और इसके बाद यहाँ पे ये देखिए, ये जो चीज़ है, इसे आप फ़ोटो को crop भी कर सकते हैं, क्रॉपिंग ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे भी कस्टमाइज़ करके कर करना है वो कर सकते हैं। फिलहाल ये देखिए कॉलेज कितना प्यारा लग रहा है, है ना, राइट।
तो गाइस देखा आपने कितना कमाल का ये आइसक्रीम ऐप का फोटो एडिटर है जो कि फ्री में एब्सोल्युटली, और मैंने इसका इस्तेमाल करके एक थंबनेल बना के दिखा है। आप और भी चीज़ें कर सकते हैं इससे और Social मीडिया पे पोस्ट कर सकते हैं, बहुत सारे व्यूज़ गेन कर सकते हैं, बहुत सारे लाइक गेन कर सकते हैं और अपने फोटो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो अगर ये आपको फोटो सॉफ्टवेयर अच्छा लगता है तो आप इससे नीचे डिस्क्रिप्शन है लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, एब्सोल्युटली फ्री, 100% फ्री है। और आप इसको इस्तेमाल करके मुझे बताइए कमेंट में कि ये कैसा लगा आपको ये software. Thanks for watching guys, bye bye.